रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
रेडियो खांची 90.4 FM, हम सबका रेडियो। नमस्कार, मैं Dr.Kiran Kumari, असिस्टेंट प्रोफेसर, स्नातकोत्तर हिंदी विभाग, डोरंडा महाविद्यालय, रांची। अपने सुनने वालों से Jaishankar Prasad के गीत बीती विभावरी जागरी पर बात करना चाहती हूँ। यह गीत स्नातकोत्तर सत्रार्ध चार पत्रकूट संख्या 401 के अंतर्गत है। यह एक गीत है। गीत उसे कहते हैं जो लयबद्ध हो तथा जिसमें गेयता हो, अर्थात जिसे गाया जा सके। किसी भी कविता या गीत या गज़ल या नज़्म को समझने के कुछ सहायक साधन होते हैं, जिसमें सबसे पहले उसका कवि होता है, कवि का व्यक्तित्व होता है, फिर कवि का परिवेश होता है, जिसमें उसका निर्माण करने वाला सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक प्रभाव निहित है। फिर ध्यान देने की बात यह होती है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में उसका स्थान कहाँ है, और फिर भाव और भाषा की बारी आती है। अक्सर पद्य का भावार्थ पूछा जाता है और भाव तक पहुंचने के लिए भाषा सहायिका बनती है। वास्तव में भाषा ही वह साधन है जिसमें कवि स्वानुभूत सत्यों और तथ्यों को अभिव्यक्त करता है तथा जिसके द्वारा पाठक उस व्यक्त अर्थ तक पहुंच पाता है। रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं, श्रोता वक्ता ज्ञान निधि कथा राम के गूढ़, किमि समझाऊं मैं जीव जड़ कलिमल ग्रसित विमूढ़। इसका अर्थ है कि श्री राम जी की गूढ़ कथा के वक्ता अर्थात कहने वाले और श्रोता अर्थात सुनने वाले दोनों ज्ञान के खजाने होते हैं, पूरे ज्ञानी होते हैं। मैं कलयुग के पापों से ग्रसा हुआ महामूढ़ जड़ जीव भला उसको कैसे समझूं। इन पंक्तियों में स्पष्ट संकेत है कि गूढ़ अर्थात छिपे हुए अभिप्राय को जानने की पात्रता दोनों में होनी चाहिए।
कहने वाले में भी और सुनकर समझने वालों में भी। पर अभी तो कलयुग है। गुणवत्तापूर्ण कहने वाले और अध्यवसायी अर्थात उत्साही, परिश्रमी सुनने वाले दोनों ही दुर्लभ हैं। फिर भी अध्यापन और अध्ययन, पढ़ाना और पढ़ना दोनों ही कार्य निरंतर चल रहे हैं। मैं इस छोटे से गीत के भावार्थ तक आपको ले चलने की चेष्टा करती हूँ। आप स्नातकोत्तर के अंतिम सत्रार्ध में पहुँच चुके हैं तो मैं यह मानकर चल रही हूँ कि आप छायावाद को अच्छी तरह पढ़ चुके हैं, उसकी प्रवृत्तियों को जानते हैं और इस तथ्य से भली भांति अवगत हैं कि जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि चतुष्टय में से एक हैं। कामायनी महाकाव्य के प्रणेता हैं। आंसू, लहर, झरना आदि अनेक काव्य कृतियाँ उनकी हैं। अभी जिस गीत को पढ़ा जाना है वह लहर में संकलित है। पहली पंक्ति को लें। बीती विभावरी जागरी। बीती बीतना क्रिया से बन गया बीती, अर्थात बीत गई, समाप्त हो गई। कौन? विभावरी, अर्थात रात, तारों वाली रात। एक सखी दूसरी सखी को जगाना चाहती है, वह कहती है, तारों वाली रात बीत चुकी है, व्यतीत हो चुकी है, अब जाग जाओ। पहली ही पंक्ति से स्पष्ट है कि यह उद्बोधन का गीत है। छायावाद में ही महाप्राण निराला ने राम की शक्ति पूजा में रात्रि का वर्णन करते हुए लिखा है, उतरा दुर्गम पर्वत पर नए शांधकार, चमकती दूर ताराएं जो हों कहीं पार। दुर्गम पर्वत अर्थात ऐसा पर्वत जहाँ जाना कठिन हो, उस पर निशा का अंधकार उतर आया है और उसके बाद कुछ दिखाई नहीं देता, सिर्फ दूर चमकते तारे ही दिखाई देते हैं। लब्ध प्रतिष्ठ कवि माखनलाल चतुर्वेदी अपनी कविता कैदी और कोकिला में लिखते हैं, काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरी काल कोठरी काली, टोपी काली कमली काली, मेरी लौह श्रृंखला काली, पहरे की हुंकृति की व्याली, तिस पर है गाली ए आली। यहाँ रात के लिए रजनी और अंधकार के लिए काली तथा कोकिला के लिए आली शब्द का प्रयोग किया गया है। आली का अर्थ सखी से लिया जाता है। इन अवतरणों में जिस रात की चर्चा है वह पराधीनता की रात है और जिस अंधकार की चर्चा है वह निराशा और पराधीनता से उत्पन्न पीड़ा का अंधकार है।
वह पराधीनता का काल था। कवियों की अभिव्यक्तियों पर पहरा था। प्रेमचंद के सोजे वतन की प्रतियां जलवा दी जा रही थीं। ऐसे समय में उद्बोधन और देश प्रेम के गीत लिखना एक दुष्कर कार्य था। Jaishankar Prasad प्रसाद गुण का सहारा लेते हुए पूरे आत्मविश्वास के साथ लिखते हैं, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, ताराघट उषा नागरी। बीती विभावरी, रात बीत चुकी है, जागरी ये जागने का समय है, अर्थात रात बीत गई है, सखी अब जाग जा। देख उषा काल में अरुणिम उषा की उज्ज्वलता के कारण तारे ऐसे विलीन हुए जाते हैं मानो उषा रूपी सुंदर रमणी अपने तारे रूपी घटों को अंबर रूपी सरोवर या पनघट में डुबो रही हो। इस प्रकार कवि ने उषा के आगमन से अंधकार के तिरोहित हो जाने तथा तारकों के प्रकाश में विलीन होने की क्रिया को रमणी, घट, पनघट के रूपक से प्रकट किया है। कवि आगे कहता है, खग कुलकुल कुलसा बोल रहा, किसलय का अंचल डोल रहा, लो यह लतिका भी भर लाई, मधुमुकुल नवल रस गागरी, बीती विभावरी जागरी। सखी देख, खगकुल अर्थात पक्षियों का समुदाय कुलकुल की मीठी ध्वनि निकाल रहा है। सुखद शीतल मलयानिल के प्रवाह के कारण किसलय अर्थात नव पल्लवों का समूह अंचल के समान डोल रहा है तथा यह देख यह लता भी मधुमय सौरभ युक्त नवकलिकाओं से भरकर रस की गागर के समान प्रतीत हो रही है। हर तरफ चहल पहल है, प्रभात का उत्सव है। कवि ने प्रभातकालीन वातावरण का अत्यंत मनोरम चित्रण प्रस्तुत किया है। उसकी सौंदर्यान्वेषी दृष्टि से कोई भी छोटी बड़ी घटना बची नहीं है। प्रकृति के प्रत्येक स्पंदन में सौंदर्य के दर्शन करते हुए कवि ने उसमें चेतना का आरोप करते हुए उसका मानवीकरण कर दिया है। अधरों में राग अमंद पिए, अलकों में मलयज बंद किए, तू अब तक सोई है आली, आँखों में भरे विहागरी, बीती विभावरी जागरी। अधरों में राग अमंद पीकर और अपनी अलकों में मलयज को बंद कर, हे सखी तुम अब तक निद्रालीन हो।
सबेरा हो गया, अब जाग जाओ, अनुराग का रंग लाल माना गया है। अतः संभव है कि यहाँ अधरों में जिस राग की बात की जा रही है, वह कुछ नहीं, एक रमणी के अधरों की स्वाभाविक लाली है। अथवा यह भी संभव है कि कवि का संकेत प्रियतम के साथ पिए गए रक्तवर्णी मदिरा की ओर हो, जिसकी अमंद अर्थात तीव्र गंध अब तक रमणी के मुख से आ रही है। प्रियतम के साथ बिताए गए अभिसार के प्रेमपूर्ण क्षणों में उनके द्वारा पिलाया गया मद्य उनका अनुराग ही तो था। अतः कवि कहता है, अधरों में पिए गए तीव्र राग के साथ मलयाचल के सुरभित चंदनों का सुवास अपनी अलकों में, अर्थात अपनी केश राशि के बंधन में निबंधित कर, हे सखी, तू अब तक सोई है। और यह क्या, तेरी आँखों में अब तक खुमारी छाई हुई है। विहाग मध्य रात्रि को गाया जाने वाला एक राग है। यहाँ इसका अर्थ देर रात तक जागने के बाद के शयन से उत्पन्न आँखों की लाली से है। छायावाद की एक प्रवृत्ति नवजागरण है। इस कविता में भी नवजागरण का स्वर है। इस गीत को पहले हमने प्रकृति के धरातल पर देखा। इसका दूसरा धरातल स्वाधीनता की आकांक्षा का है। राष्ट्र प्रेम इन पंक्तियों का ध्वन्यार्थ या व्यंजनार्थ है। यह एक छायावादी जागरण गीत है। क्या किसी सुंदर और अल्हर रमनी को जगाने मात्र के उद्देश्य से लिखा गया है? संभवतः नहीं। फिर इसका व्यंजनार्थ क्या है? भारत पर अंग्रेज़ों का शासन बहुत कुछ हमारी सांस्कृतिक विस्मृति या यूँ कहें कि हमारी आत्मिक विस्मृति पर निर्भर था। हमारे खिलाफ प्रचारित किया गया कि हम असभ्य बर्बर लोग हैं, सभ्यता संस्कृति नाम की कोई वस्तु हमारे पास नहीं है, इत्यादि। लेकिन उन्हीं गोरों में से बहुत से ऐसे विद्वान थे जिन्होंने भारतीय विद्या का अध्ययन किया और उसका परिणाम देखकर दंग रह गए। सर विलियम जोन्स पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1786 ईस्वी में यह बताया कि संस्कृत, ग्रीक और लैटिन के समान ही क्लासिक भाषा है और तीनों एक ही उत्स से प्रस्फुटित धाराएँ हैं। मैक्स मूलर के अनुसार भारोपीय भाषा के 400-500 मूलभूत धातु विश्व की अनेक भाषाओं के उद्गम स्रोत हैं।
हमारी संस्कृति ग्रीक और रोमन संस्कृति के समकक्ष खरी हो गई, पर इन भाषा वैज्ञानिक खोजों को उतनी गंभीरता से नहीं लिया गया। हमें सभ्यता और संस्कृति से हीन बताया जा रहा था और विश्व की असभ्य जातियों को सभ्य बनाने का दैवी और नैतिक अधिकार अंग्रेज़ों के पास था। लेकिन सैंधव सभ्यता के प्रकाश में आते ही यह साफ हो गया कि हमारी सभ्यता संस्कृति इजिप्ट और मेसोपोटामिया की सभ्यताओं से भी अधिक पुरानी है। अतः कवि जयशंकर प्रसाद कहते हैं, हम जिस आत्मविस्मृति में सोए हुए थे वह जा चुकी है। अब अंधेरा मिट चुका है। हम कौन थे, हमारी संस्कृति क्या थी, इसका भान हमें हो चुका है। विवेकानंद जी ने शिकागो में विश्व भर के सामने हमारी संस्कृति का परिचय दिया। जगदीश चंद्र बसु और रामानुजन जैसे विद्वानों ने ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में भी भारतीय मेधा का लोहा मनवा दिया। रविंद्रनाथ के गीतों ने भी पूरे संसार को हमारा परिचय दिया। लेकिन हम भारतीय स्वयं निष्क्रिय बैठे हैं, निष्प्रभ सो रहे हैं। अब तो आत्मविस्मृति की स्थिति जा चुकी है, भ्रम का कुहरा छट चुका है। भ्रम कैसा? स्वयं की हीनता और अंग्रेजों की श्रेष्ठता का। आत्मज्ञान के इस नव प्रभात में आत्मसम्मान की उषा अपने प्रकाश से हीनता, आत्मग्लानि तथा आत्मविस्मृति के तारकों को डुबो रही है। हम स्वयं को जान चुके हैं। आत्मज्ञान का नव प्रभात हमारे लिए नई शुरुआत है। क्या हम अब भी चुपचाप बैठे रहेंगे? हीनता और अकर्मण्यता के वशीभूत होकर सोएंगे? मध्यकालीन विलास वृत्तियां हम पर अब भी हावी हैं। अधरों में राग अमंद पिए वाली पंक्ति में सामंतीय विलासिता के संकेत हैं। यह नव प्रभात है और नई रचना धर्मिता इसकी मांगे हैं। अतः अब हास विलास का समय नहीं है। आंखों की खुमारी को दूर करो। यहाँ विहाग मध्यरात्रि को गाया जाने वाला राग है, खुमारी आदि के प्रतीक में प्रयुक्त हुआ है। हम ज्ञान विज्ञान, कला संस्कृति, धर्म एवं अध्यात्म के क्षेत्र में नाना कीर्तिमान स्थापित करने वाले पूर्वजों की संतान हैं। हम अपने पूर्वजों की उत्कृष्टता से चिपके हुए हैं, नवीन प्रयास नहीं कर रहे हैं। प्राचीन उत्कृष्टता या श्रेष्ठता की स्मृति से ही संतुष्ट हैं। यह शयन ही तो है। कवि ने प्राचीन उत्कृष्टता से संतुष्टि के इस भाव को ही विहाग के रूपक से प्रस्तुत किया है। तू अब तक सोई है आली, आंखों में भरे विहागरी।
इसलिए प्रसाद कहते हैं कि अब उठो, जागो तथा अपने पूर्वजों की कीर्ति में नवीन श्रृंखलाएँ जोड़ो। यही इस गीत का प्रतिपाद्य है। धन्यवाद।